अब तो मैं बहुत बड़ा डॉक्टर बन गया हूँ अब तो मैं सब को इंजेक्शन लगाऊंगा और किसी को बिमार नहीं रहने दूँगा अरे लगता है कोई मरी जा गया चल कर देखता हूँ अरे अंकल और आंटी आप आओ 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 अंदर आओ अच्छा चिंटू बेटा आते हैं अरे अंकल और आंटी सोफे पर बैठ जाओ अच्छा चिंटू बेटा अरे चिंटू बेटा तुमने ये डॉक्टर वाली ड्रेस क्यों पहनी है अरे अंटी मैं डॉक्टर बन गया हूँ ना इसलिए मैंने ये ड्रेस पहन रखी है मैं अभी नंकल और आंटी को इंजेक्शन लगाऊंगा अरे भाई सहाब और भाबी जी आप कब आए अरे भाबी जी हम तो बिल्कुल अभी आए है अच्छा आप दोनों बैठो मैं अभी पानी लेकर आती हूँ अरे चिन्टु बेटा तुम्हारी पढ़ाई लिखाई कैसी चल लही है अरे अंकल मैंने अभी आपको बताया थाना कि मैं डॉक्टर बन गया हूँ ये लो इंजेक्शन अरे बाप रे बाप मुझे तो इसमें इंजेक्शन लगा दिया अरे आंटी आप भी बिमार लग रही हो आपको भी इंजेक्शन लगा देता हूँ अरे जल्दी भागो यहां से अरे चिन्टु बेटा तुम्हारे अंकल और आंटी कहा गए अरे मम्मी वो दोनों तो चले गए चले गए इतनी जल्दी चलो अब मैं बाहर चलता हूँ सबको इंजेक्शन लगा कर उनका इलाज करूँगा अरे गोरिल्ला भाई इधर सुन हाँ चिन्टु भाई बोल क्या हुआ गोरिल्ला भाई मुझे लगता है तेरी तबियत खराब है पीजे घूम तो जरा अरे चिन्टु भाई मेरी तबियत बिल्कुल सही है मैं पीछे क्यों घूम हूँ अरे गोरिल्ला भाई पीछे घूम तो सही अभी सब ठीक हो जाएगा अच्छा अगर तु कहता है तो मैं पीछे घूम ही जाता हूँ चलो अब इसका भी इलाज कर देता हूँ अरे मिन्टु और चिन्की तुम दोनों वहीं पर रुक जाओ तुम दोनों का इलाज करना है अरे मिन्टु जल्दी भाग यहां से अरे मिन्टु और चिन्की रुक जाओ तुम दोनों अरे चिन्की जल्दी इधर चल कोई बात नहीं मिन्टू और चिंकी अभी तो बच गए तुम दोनों लेकिन बाद में तुम दोनों का इलाज जरूर करूंगा अरे लगता है इस पेड़ पर कोई सो रहा है चल कर देखता हूँ अरे लगता है बंदर भाई बीमार है इसलिए सो रहा है चलो इसे इंजेक्शन लगा कर ठीक कर देता हूँ बंदर भाई अब तु बिल्कुल ठीक हो जाएगा अरे बाप रे बाप मुझे इंजेक्शन किसने लगा दिया अरे कोई बच्चाओ मुझे चलो अब बंदर भाई बिल्कुल ठीक हो जाएगा अब मैं भी घर पर चल कर थोड़ा आराम कर लेता हूँ अरे चिंकी ये ले इंजेक्शन अरे मिन्टू इस इंजेक्शन का मैं क्या करूंगी अरे चिंकी इससे पहले चिंटू भाईया हमें इंजेक्शन लगाए हमें उनको ही इंजेक्शन लगाना पड़ेगा वरना हम उनसे नहीं बच पाएंगे हाँ मिन्टू बिल्कुल सही कहा तूने चल अब चलते हैं चिंटू भाईया के घर पर उन्हें इंजेक्शन लगाने हाँ चल चिंकी अरे वाँ चिंटू भाईया सो रहे है ये अच्छा मौका है हाँ मिन्टू सही कहा तूने चिंकी चल अब अरे बाप रे बाप मुझे दो दो इंजेक्शन लगा दिया कोई बचाओ मुझे अरे अर्ड़ा झाल